के सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx, और यहाँ पे दिया हुआ x का पावर x equal to 2 का पावर 2048। तो हमें यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। मैं इस क्वेश्चन को दोबारा लिखती हूँ। हमारा क्वेश्चन है x का पावर x equal to 2 का पावर 2048, ये दिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन जो दिया हुआ है ना, इस यहाँ पर एक पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा, उसी फॉर्मूले में इसको हम सेट करेंगे तो हमें x की वैल्यू मिलेगी। तो पावर एंड एक्सपोनेंट का एक फॉर्मूला वो मैं आपको बता दूं। अगर हमारा a का पावर a है इक्वल टू b का पावर b है, इसमें आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में जो बेस है वही पावर है। उसी तरीके से राइट हैंड साइड में देखिए जो बेस है वही पावर है। अगर इस तरीके से है तो यहाँ पर a जो होगा वो b के बराबर होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं बता दूं, मान लीजिए x का पावर x है और यहाँ पर दिया हुआ 5 का पावर 5, तो आप यहाँ देख सकते हैं जो बेस है वही पावर है। यहाँ RHS में भी देखिए जो बेस है यहाँ पावर है, तो यहाँ पर क्या होगा, x जो होगा वो 5 के बराबर होगा। तो हमें यहाँ पर इसमें सेट करना है कि बेस जो है वही पावर हो, LHS और RHS दोनों साइड में। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर बेस आपका x है तो पावर भी x है, लेकिन यहाँ पर बेस 2 है लेकिन यहाँ पावर क्या है, यहाँ पर पावर not same, same नहीं है, इसमें सेट नहीं है, इसमें सेट नहीं है, तो हमको इसमें आपको इसमें सेट करना है इस तरीके से कि यहाँ पर जो भी बेस रहे वही सेम यहाँ पर भी पावर होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए आगे हम यहाँ पर क्या करेंगे, इक्वल टू ये है x का पावर x equal to 2। अब ये देखिए ये जो 2048 है ना, यहाँ पे बता दूं 2048 को हम 2 इंटू 1024 लिख सकते हैं। ये आपस में बराबर है कि नहीं, आपस में बराबर है ना। तो इस 2048 की जगह हम क्या लिखेंगे, 2 इंटू 1024, ये लिख दिया हमने यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर पावर एंड एक्सपोनेंट का एक और फॉर्मूला जो है आपका इसमें यूज होगा। कौन सा यूज होगा कि अगर x का पावर m into n है तो ये बराबर होता है x का power m whole bracket power n। तो ये वाला फॉर्मूला जो है यहाँ पर यूज होगा। कैसे यूज होगा, देखिए इसको आप समझिए m और इस पूरे को आप समझिए n। तो देखिए m into n हो गया ना, और यहाँ पर क्या है x, x हमारा क्या है 2 है, ठीक है। तो फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या होगा, ये है x का पावर x equal to, ये देखिए क्या है x है बेस, हमारा बेस क्या है 2 है, तो 2 लिखिए। उसके बाद क्या है m, m हमारा यहाँ पर क्या है, m हमारा है 2, तो 2, उसके बाद ये क्या ब्रैकेट लगा है तो यहाँ ब्रैकेट लगाइए। उसके बाद क्या है n, n हमारा क्या है 1024, ये आपको समझ में आया। इक्वल टू x का पावर x equal to, अब ये 2 का पावर 2 क्या हो जाएगा, 2 को 2 दो बार इंटू करेंगे तो 2 2 जा 4 हो जाएगा, और ये क्या है पावर इस पर 1024, ये हो गया इक्वल टू 4। अब यहाँ पे देखिए हम यहाँ पर 1024 को, यहाँ पे मैं अलग से बता दूं, 1024 को हम 2 इंटू 512 लिख सकते हैं कि नहीं, 2 इंटू 512 क्या होगा, 1024 के बराबर होगा। तो इस 1024 की जगह हम ये लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 2 इंटू 512 इक्वल टू, अब अगेन यही वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज होगा, ठीक है। तो कैसे फॉर्मूला यूज होगा, देखिए इसको आप समझिए m और इसको समझिए n, तो इसमें सेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, 4 लिखिए, उसके बाद यहाँ 2 है इसके साथ लगा दीजिए पावर में होल ब्रैकेट, और ये जो 512 है ये ब्रैकेट के बाहर पावर में इस तरीके से लगा दीजिए। ये आपको समझ में आया। हम पेज ऊपर करते हैं तो हमारे पास ये क्या आया, यहाँ पर हमारे पास आया x का पावर x equal to 4 का पावर 2 होल ब्रैकेट, और यहाँ पर पावर क्या लगा 512 इक्वल टू, अब यहाँ पर देखिए 4 का पावर 2 क्या हो जाएगा, इसको दो बार इंटू करेंगे तो 16 हो जाएगा। अब इस पर पावर क्या लगा है 512, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, x का पावर x equal to ये क्या है आपका 16 लिखिए। अब यहाँ पर 512 है ना, तो देखिए अगेन यहाँ पर 512 को आप 2 इंटू यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, 2 2 जा 4, 2 5 जा 10, 2 6 जा 12, तो ये जो है 256 को 2 से इंटू करेंगे तो 512 आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इस 512 की जगह हम ये लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 2 इंटू 256 ये लिख दिया। अब उसके बाद अगेन यहाँ पर फॉर्मूला यूज होगा, क्या यूज होगा, यहाँ 16 लिखिए और ये जो पावर 2 है ये 16 के साथ पावर में लग जाएगा, और ये जो 256 है ये ब्रैकेट के बाहर पावर में लग जाएगा, ठीक है। ये आपको समझ में आया। पेज हम ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इक्वल टू एक्स का पावर x equal to ये हमारा क्या हो जाएगा 16 का स्क्वायर, तो यहाँ पर देखिए 16 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 16 इंटू 16 ये क्या हो जाएगा 256 के बराबर होता है। तो ये किसके बराबर हो गया 256, और इस पर पावर कितना दिया हुआ है 256। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा अब सेट हो गया है किसमें, अगर a का पावर a है इक्वल टू b का पावर b है, ठीक है, तो ये क्या बराबर होता है a equal to b के बराबर होता है। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये बिल्कुल इसमें सेट है फॉर्मूले में। आप देख सकते हैं यहाँ a है, यहाँ पर हमारा x है, इसका पावर भी a है, यहाँ पर इसका पावर x है। उसके बाद देखिए यहाँ पर b है, तो यहाँ हमारा b क्या है 256 है, इसका पावर भी b है, तो यहाँ पर भी देखिए पावर भी सेम है। तो LHS और RHS दोनों साइड में आप देखेंगे जो बेस है वही पावर है, ठीक है। तो फॉर्मूले के हिसाब से क्या हो जाएगा a equal to b, तो यहाँ पर हमारा x क्या हो जाएगा 256 के बराबर हो जाएगा। तो यही इसका आंसर है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा।